लाभस्तेषाम जयस्तेषाम कुतस्तेषाम पराजय। ये शाम विंदी वर्ष्यामो हृदयस्थो जनार्दन। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं दीपावली के बाद लाभ को पाँच गुना बढ़ाने वाला लाभ पांचम का विशेष कार्यक्रम। इसमें आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कुछ विशेष बिंदु आपको बताने जा रहा हूँ, जिन्हें आप नोट करिए आज के कार्यक्रम में आप क्या देखने वाले हैं। एक तो labh pancham kab h, दीपावली पर नहीं कर पाए ये पूजा तो ये मौका हाथ से न जाने पाए बिज़नेस और जॉब में उन्नति के लिए। सौभाग्य पंचमी यानी लाभ पांचम के दिन पाँच विशेष उपाय जो आपके जीवन में माँ लक्ष्मी को हमेशा के लिए विराजमान कर देंगे। बस पढ़ लो ये चमत्कारिक स्तोत्र, पैसे की चिंता आपके आसपास भी नहीं होगी। यही सब कुछ आज मैं आप लोगों को बताना आया हूँ। प्रिय साथियों, आपको और आपके परिवार को लाभ पांचम की हार्दिक शुभकामनाएँ। इस पावन पर्व पर भगवान आपको और आपके परिवार को लाभ प्रदान करे और आपके व्यापार, काम धंधे में, नौकरी में, उद्योग में, पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ में कोई भी समस्या है उसका निवारण हो जाए। प्रिय साथियों, दीपावली के फेस्टिवल टाइम में आप अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर चुके होंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। खुश रहना और खुश रखना आपकी और हमारी ज़िंदगी का एक ज़रूरी हिस्सा है, जिससे अपने परिवार के साथ मिलकर ही हम एंजॉय करते हैं। तो हर छोटी और बड़ी खुशियों को मिलाकर आपको कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष के पाँचवें दिन लाभ पांचम का त्योहार मनाना है, जो कि इस साल 29 October को है। पंचमी तिथि सुबह आठ बजकर तेरह मिनट से शुरू हो जाएगी, जो पूरे दिन रहेगी। इस दिन लाभ के लिए कोई भी नई डील करना चाहते हैं, कोई भी ऐसा काम जो कि आपके लिए बड़ा डिसीज़न वाला हो, वो करना चाहते हैं, खरीदारी करना चाहते हैं, अपने व्यापार, दुकान, ऑफ़िस, फैक्ट्री के लिए कुछ खरीदना चाहते हैं, या फिर कोई भी आप ऐसा शुभ और मांगलिक कार्य करना चाहते हैं तो दोपहर को बारह बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट तक अभिजीत मुहूर्त है। और दोपहर को दो बजकर तीस मिनट से दोपहर चार बजकर पंद्रह मिनट तक लाभ और अमृत का चौगड़िया। इस समय विशेष भी काम कर सकते हैं। प्रिय साथियों, वैसे तो हिंदुस्तान में सभी जगह, लेकिन मुख्यतः गुजरात और राजस्थान में यह त्योहार लोकप्रिय है। गुजराती लोग अत्यधिक धन और समृद्धि के लिए पूर्ण उत्साह के साथ देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश जी की पूजा और प्रार्थना करते हैं। labh panchami की पूर्व संध्या पर लोग अपने व्यावसायिक प्रतिष्ठानों, दुकान में दुकान खोलते हैं और गुजरात के क्षेत्र में इसे अधिक जो अधिकाधिक तौर पर हम देखते हैं गुजराती नव वर्ष का पहला दिन माना जाता है।
सौभाग्य पंचमी पर, यानी लाभ पांचम पर व्यापारी नए काम की शुरुआत करते हैं। अगर आपको नया बही खाता लेना है, नया कंप्यूटर गैजेट लेना है, अपने व्यवसाय के लिए कुछ करना है तो इस दिन कर सकते हैं। घरों की आकर्षक रोशनी से सजावट की जाती है और रात में आतिशबाजी की जाती है। इस दिन अबूझ मुहूर्त होने के कारण बाजारों में खरीदारी भी बढ़ती है। यह पंचमी, मेरे प्रिय साथियों, यह पंचमी तिथि मनुष्य के जीवन में सुख समृद्धि की बढ़ोतरी करती है। इस दिन गणेश जी की विशेष पूजा की जाती है, जिससे शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नौकरी, व्यापार और वर्क प्लेस में तरक्की होती है और समृद्धि मिलती है। गणेश जी के साथ भगवान शंकर की पूजा शुभ फलदायक होती है। सुख समृद्धि और मंगल कामना को लेकर किया गया यह पंचमी का व्रत सभी इच्छाओं को पूर्ण करता है। इस दिन भगवान की पूजा अर्चना के साथ व्रत भी रखा जाता है और कथा भी सुनी जाती है। यह माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और श्री गणेश जी के पूजन का एक शुभ दिन है। इस दीपावली की तरह, इसे दीपावली की तरह ही पुण्य फलदायक माना जाता है। अगर आप दीपावली के दिन मनचाही पूजा करने से चूक गए, क्योंकि आपने देखा होगा कि गुजराती लोग दीपावली घर पर नहीं मनाते हैं, बाहर हमारे राजस्थान में और भी बहुत सारे जगह पर ट्रेवल करते हैं। प्रिय साथियों, अगर आप दीपावली के दिन विशेष साधनाएँ, पूजाएँ नहीं कर पाए हैं तो इस अवसर को अपने हाथ से न जाने दें। इस दिन, यानी उनतीस October को, आपको तीन दिनों की पूजा के साथ साथ पाँच उपाय करने चाहिए। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसेगी, दिल खोलकर। पहला उपाय है आज के दिन अपने सोने, चांदी और पीतल के बर्तन को साफ़ कर उनका विधिवत पूजन यानी तिलक करें। आज अपने धन से संबंधित कागजात को व्यवस्थित कीजिए। धन से संबंधित निर्णय लेने के लिए आज के दिन अति शुभ है। आज अपनी लेखनी, किताब, कॉपी, स्टेशनरी वस्तुओं का पूजन करें, नई चीज़ें खरीदिए और आज से एक डायरी भी आप मेंटेन करिए। हमेशा मोबाइल और गैजेट के भरोसे न रहे। कोई भी जरूरतमंद व्यक्ति उसे स्टडी मटेरियल आज दान करना बहुत शुभ रहेगा। अपने मंदिर में स्वास्तिक, ओम, कलश के साथ लाभ और शुभ लिखना न भूलें। प्रिय साथियों, दूसरा उपाय, आज के दिन आप नए बाइक खाता ज़रूर खरीदें। बाइक खाता नहीं है, कंप्यूटर तो कंप्यूटर खरीद सकते हैं। कुछ नहीं करें तो जो खरीदा हुआ है उस पर स्वास्तिक ज़रूर बनाएँ। लाल कुमकुम से शुभ और लाभ ज़रूर लिखिए और श्री गणेश लिखकर स्वास्थ्य बनाए शुभ है। अपने दुकान, ऑफ़िस, फैक्ट्री में माँ लक्ष्मी की पूजा करें। अपने ऑफ़िस के एंट्रेंस के दोनों साइड स्वास्तिक किसी घर की स्त्री से ज़रूर बनवाएँ। तीसरा, अगर आपके कामकाज में दिक्कत आ रही है तो लाभ पंचमी के दिन पीतल की कटोरी में मखाने की खीर परोसकर देवी माँ लक्ष्मी को चढ़ाएँ और ओम श्रीम क्लीम धन लक्ष्मी नमः का 21 बार कम से कम जाप करें। एक माला हो तो सबसे बढ़िया। जाप समाप्ति के बाद कटोरी समेत किसी जो सामग्री है, छोटी कन्या को दक्षिणा के साथ भेंट कर दीजिए। ऐसा करते ही कामकाज में निश्चित रूप से धन लाभ मिलेगा। चौथा उपाय, प्रातःकाल उनतीस October को स्नान कर सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। शुभ मुहूर्त में भगवान शंकर और गणेश जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। चंदन, सिंदूर, अक्षत, पुष्प, फल, दूर्वा से गणेश जी की पूजा करें।
भगवान शंकर को भस्म, बिल्वपत्र, धतुरा, भाँग, सफ़ेद वस्त्र अर्पित करके दूध से निर्मित सफ़ेद पकवान का भोग लगाना शुभ रहता है। प्रिय साथियों, पांचवा प्रयोग जो मैंने शुरुआत में कहा था, एक स्तोत्र आपको मालामाल बना देगा, वो है कनक धारा स्तोत्र का पाठ करना। माँ लक्ष्मी की पूर्ण कृपा प्राप्ति के लिए किसी भी तरह का संकट हो, घर, ऑफ़िस, दुकान, फैक्ट्री में कहीं पैसा फंसा हो, नुकसान, धोखा है, खर्चा बढ़ रहा है, कर्जा हो रहा है, पैसा आ नहीं रहा है, तो यह चमत्कारी स्तोत्र आपके लिए ही है। इसे इस दिन पढ़ना या सुनना चाहिए। मेरे प्रिय साथियों, इन पाँचों प्रयोग से लाभ पाँचों पर लाभ पाँच गुना बढ़ जाएगा। एक बार फिर आपको और आपके परिवार को दीपावली की शुभकामनाएँ और लाभ पांचम की शुभकामनाएँ। लाभ पांचम पर माँ लक्ष्मी आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति प्रदान करे, यही मैं विश्वास के साथ प्रार्थना करते हुए अपनी वाणी को विराम देना चाहता हूँ। बहुत बहुत शुभकामनाएँ, प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।